आज से बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का सीरीज स्टार्ट करेंगे, जिसमें सात पार्ट आएँगे और सात पार्टों में लगभग सात सौ से अधिक क्वेश्चन आपको बताए जाएँगे, जिसमें हम लोग का पार्ट वन होगा, इसका संबंध होगा शिक्षा मनोविज्ञान से, यानी एजुकेशन साइकोलॉजी से होगा। तो चलिए देखते हैं आपके, देखिए इसके सात पार्ट आएँगे और इसका जो है पहला पार्ट है आपका। पार्ट वन में हम लोग देखते हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र पार्ट वन। शिक्षा मनोविज्ञान आवश्यक है। शिक्षा मनोविज्ञान किस लिए आवश्यक है? तो शिक्षा एवं अभिभावकों के लिए शिक्षा मनोविज्ञान आवश्यक है। शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य संबंध सीखने से है। यह कथन किसका है? तो यह कथन सारे एवं टेलफोर्ड का है। मनोविज्ञान की आधारशिला किस पुस्तक में रखी गई है? मनोविज्ञान की आधारशिला मनोविज्ञान के सिद्धांत नामक पुस्तक में रखी गई है। अमेरिका में प्रकाशित प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी के लेखक कौन हैं? तो विलियम जोन्स इसके लेखक हैं। शिक्षा मनोविज्ञान का वर्तमान स्वरूप है। शिक्षा मनोविज्ञान का वर्तमान स्वरूप व्यापक है। गैरिसन के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य है व्यवहार का ज्ञान। कुप्पू स्वामी के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के सिद्धांतों का सर्वोत्तम प्रयोग होता है उत्तम शिक्षा एवं उत्तम अधिगम में। शिक्षा मनोविज्ञान का प्रमुख उद्देश्य कोलेस्निक के अनुसार, कोलेस्निक के अनुसार जो है शिक्षा का समस्या का समाधान करना है। जो शिक्षा मनोविज्ञान का प्रमुख उद्देश्य है कोलेस्निक के अनुसार वह है कि शिक्षा की समस्या का समाधान करना है। कैली के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य हैं, तो कैली के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के नौ उद्देश्य माने जाते हैं। स्किनर के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य हैं बाल विकास, यानी बालक का विकास करना। स्किनर के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान में विशिष्ट उद्देश्य क्या है? तो विशिष्ट उद्देश्य ये है बालकों के वंछानी वन, वांछनीय व्यवहार के अनुरूप शिक्षा के स्तर एवं उद्देश्यों को निश्चित करने में सहायता करना। शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में वह सभी ज्ञान और विधियाँ सम्मिलित हैं जो सिखाने की प्रक्रिया से अधिक अच्छी प्रकार समझने में सहायक हैं। यह कथन किसका है? तो यह कथन लीका का है। गेट्स के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान की सीमा है। गेट्स के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान की सीमा अस्थिर एवं परिवर्तनशील है। अवस्था विशेष के आधार पर ही हमें किसी को बालक, युवा या वृद्ध कहना चाहिए। यह कथन किसका है? तो फ्रॉबेल का है यह कथन। हर्बर्ट के अनुसार शिक्षा सिद्धांत का आधार होना चाहिए। हर्बर्ट के अनुसार शिक्षा सिद्धांत का आधार मनोविज्ञान होना चाहिए। मॉन्टेसरी के अनुसार एक अध्यापक द्वारा उस स्थिति में ही शिक्षण कार्य भाली भात कार्य प्रभावी ढंग से किया जाता है। हर्बर्ट किया जाता है। हर्बर्ट के अनुसार, मॉन्टेसरी के अनुसार एक अध्यापक द्वारा उस स्थिति में ही शिक्षा कार्य प्रभावी ढंग से किया जा सकता है जब उसे ज्ञान हो मनोविज्ञान के प्रयोगात्मकता, प्रयोगात्मक स्वरूप का। वर्तमान समय में शिक्षा मनोविज्ञान की आवश्यकता है, बाल केंद्रित शिक्षा की आवश्यकता है। वर्तमान समय में शिक्षा मनोविज्ञान की आवश्यकता समझी जा सकती, जाती है सर्वांगीण विकास में। शिक्षा मनोविज्ञान का प्रमुख लाभ क्या है? तो शिक्षक शिक्षार्थी का मधुर संबंध हो। कक्षा में छात्रों को उनकी विभिन्नताओं के आधार पर पहचानने के लिए शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए शिक्षा मनोविज्ञान का। समय सारणी में गणित, विज्ञान या कठिन विषयों के क्लास पहले क्यों रखे जाते हैं? ये मनोविज्ञान के आधार पर आधारित है। सफल एवं प्रभावशाली शिक्षा अधिगम प्रक्रिया के लिए आवश्यक है शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग एवं शिक्षा मनोविज्ञान के सिद्धांत का प्रयोग। निर्देशन एवं परामर्श में किस विषय का अधिक उपयोग किया जाता है? तो शिक्षा मनोविज्ञान का। छात्रों की योग्यता एवं रुचि के आधार पर पाठ्यक्रम निर्माण में योगदान होता है शिक्षा मनोविज्ञान का। बुद्धि परीक्षण विषय है, बुद्धि परीक्षण विषय शिक्षा मनोविज्ञान का है। शिक्षक मनोविज्ञान के ज्ञान द्वारा बालक की, शिक्षक मनोविज्ञान के द्वारा बालक की बुद्धि तथा रुचियों की जानकारी करने, करके शिक्षा देता है और प्रकृति को जानकर शिक्षा देता है और आर्थिक स्थिति तथा पारिवारिक स्थिति की जानकारी लेकर शिक्षा देता है। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में क्या योगदान है? तो देखिए, अब शिक्षा बाल केंद्रित हो गई है और शिक्षक बालकों के से निकट का संपर्क स्थापित करने का प्रयास करता है और शिक्षक को छात्रों की आवश्यकता का ज्ञान हो ना हो, ज्ञान न हो सकता है।
शिक्षा मनोविज्ञान एक विज्ञान है, यह शैक्षणिक सिद्धांत का है। शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति मानी जाती है लगभग उन्नीस सौ ईस्वी से। मनोविज्ञान शब्द के समानांतर अंग्रेजी भाषा के शब्द साइकोलॉजी की व्युत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो ग्रीक भाषा से हुई है। शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध है शिक्षा से, दर्शन से और मनोविज्ञान से। शिक्षा का शाब्दिक अर्थ है पालन पोषण करना और सामने लाना और नेतृत्व देना। मनोविज्ञान वातावरण के संपर्क में आने वाले व्यक्तियों के क्रियाकलापों का विज्ञान है। यह कथन वुड्सवर्थ का है, वुडवर्थ का है। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। यह कथन स्किनर का है। शिक्षा मनोविज्ञान की विषय सामग्री का संबंध है सीखने से। शिक्षा मनोविज्ञान में जिन बालकों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है वह मंद बुद्धि, पिछड़े हुए और समस्यात्मक बुद्धि वाले बालक होते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान की विषय सामग्री का संबंध है सीखने से। शिक्षा मनोविज्ञान में जिन बालकों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है वह मंदबुद्धि, पिछड़े हुए और समस्यात्मक होते हैं। सीखने की प्रक्रिया के अंतर्गत शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन करता है। प्रेरणा व पुनर्बलन के प्रभाव का अध्ययन। मनोविज्ञान का, मनोविज्ञान मन का विज्ञान है, यह कथन अरस्तु का है। शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों को तैयारी की आधारशिला या कथन देता है स्किनर का। आंकड़ों का व्यवस्थापन करके, करने हेतु संकलित आंकड़ों के संबंध में निम्नलिखित कार्य करना होता है। वर्गीकरण, सारणीयन, आलेखी आलेखी निरूपण। मनोविज्ञान शिक्षा के क्षेत्र में सहायता देता है तथा बताता है कि शिक्षा के उद्देश्य संभावित हैं अथवा नहीं। शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अध्यापकों को इसलिए कराना चाहिए ताकि इसकी सहायता से अपने शिक्षण को अधिक प्रभावशाली बना सके। मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है। इस परिभाषा के प्रतिपादक कौन है? ई वाटसन है। अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है मनोविश्लेषण विधि द्वारा। मनोविश्लेषण प्रणाली के जन्मदाता सिगमंड फ्रायड हैं। वर्तमान समय में मनोविज्ञान है व्यवहार का विज्ञान। शिक्षा मनोविज्ञान का विषय क्षेत्र नहीं है शैक्षिक मूल्यांकन। शिक्षा किसी निश्चित स्थान पर प्राप्त की जाती है। यह कथन शिक्षा के किस अर्थ में प्रयुक्त होता है? तो शिक्षा का संकुचित अर्थ में। साइकी का अर्थ है मानवीय आत्मा या मन। मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है, यह कथन वाटसन का है।
मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है, यह कथन वाटसन का है। मनोविज्ञान मन की वैज्ञानिक अध्ययन है, जिसके अंतर्गत न केवल बौद्धिक अपितु संवेगात्मक अनुभूतियाँ, उत्प्रेरक शक्तियाँ तथा कार्य या व्यवहार भी सम्मिलित हैं। यह कथन सी डब्ल्यू वैलेंटाइन का है। मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है या मन का विज्ञान है या चेतना का विज्ञान है। मानव मन को प्रभावित करने वाला कारक है व्यक्तियों की रुचि, अभिक्षमताएं, अभियोग्यताएं एवं वातावरण। मनोविज्ञान को शुद्ध विज्ञान शुद्ध विज्ञान मन है। ये जेम्स ड्रेवर ने कहा है कि मनोविज्ञान को शुद्ध विज्ञान मन है। शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान का एक अंग है। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति से संबंध में कहा गया, कहा जा सकता है कि यह सर्वव्यापी और सार्वभौमिक होती है। मनोविज्ञान के अंतर्गत मानव का अध्ययन किया जाता है। मनोविज्ञान के अंतर्गत मानव का अध्ययन किया जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन के उद्देश्य विद्यार्थियों द्वारा किसी बात के सीखने, सीखे जाने को प्रभावित करना, मनोविज्ञान शिक्षा के क्षेत्र में सहायता देना तथा स्पष्ट करता है। शिक्षा के उद्देश्य की संभावना, शिक्षक को शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की प्रत्यक्ष आवश्यकता नहीं है। शारीरिक सुडौलता, मनो मनो मनोवैज्ञानिकों का संबंध, मनोइयों का संबंध प्राणी मात्र में के व्यवहार के अध्ययन से है, जबकि शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र मानवीय व्यवहार के अध्ययन से है, शैक्षिक संस्थित संस्थितियों एवं में मानव व्यवहार से है। शिक्षण प्रक्रिया के अंग हैं शिक्षण उद्देश्य, शिक्षण को सार्थक बनाने वाले ज्ञान, ज्ञानानुभव, शिक्षण का मूल्यांकन। शिक्षा का संबंध है शिक्षा के उद्देश्य से और कक्षा पर्यावरण से और वातावरण से। शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र है व्यापक। शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य हैं बालक के व्यक्तित्व का विकास करना, शिक्षण कार्यों में सहायता और शिक्षण विधियों में सुधार करना। और अवस्था अवस्था विशेष के अनुभवों के आधार पर ही हम किसी को बालक, युवा या वृद्ध वृद्ध कहना चाहिए। यह कथन फ्रेबल का है। और शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य है बाल केंद्रित शिक्षा का होना, ठीक है। तो ये हमारा शिक्षा मनोविज्ञान का पार्ट वन था।